हेलो दोस्तों ये है न्यू होंडा डियो 110 BS6 होंडा डियो में तीन बेरियंट आते हैं आठ कलर ओप्सन के साथ ये होंडा डियो का इस टेंडर मॉडल है स्पोर्ट्स रेड कलर के साथ इसमें क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं इसका माइलेज कितना है इसकी आन रोड कीमत कितनी है ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी तो सबसे पहले में स्टार्ट करता हूं इसके फ्रंट प्रोफाइल से तो इसका जो वाइजर है वो आपको रेड ग्लॉसी फिनिस में मिल जाता है जिसके उपर होंडा का इस्टिगर मिल जाता है और नीचे की साइड में आपको इंडिगेटर मिल जाते हैं जो की बल्ब वाले हैं जो आपको सार्प टाइप के मिल जाते हैं और यहां पर आपको हैलोजन हैडलेम मिल जाती है 35 वाट के बल्ब के साथ जैसा कि यहां से आप देख सकते हैं यहां पर आपको LED का कोई भी आप्सन नहीं मि मिल जाता है ग्रे कलर में यहां पर आपको कॉंबी ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है 130 mm की ड्रम ब्रेक के साथ में उसके फ्रंट में आपको 90 वाइट 90 सेक्षन के टायर साइज मिल जाते हैं और 12 इंच के ब्लेक कलर के इस टील रिम दिये गए हैं यहां पर आपको टैलिस्कॉपिक सस्पेंशन मिलते हैं अब इसके मीटर कंसोल की बात करें तो यहां पर आपको एनालोग टाइप का मीटर कंसोल मिलता है यहां पर आपको फ्यूल के लिए सेपरेट मीटर मिल जाता है और यहां से आप स्पीड द पासिंग स्विच और इंडिएटर और हॉन का स्विच मिल जाता है और इसके उपर की साइड में आपको जो है साइड मिरर मिल जाते हैं जो की काफी यूनिक डिजैन के दिये गए हैं और इसके दूसरी साइड में चलें तो यहां पर आपको इंजिन किल का स्विच मिल जाता ह और नीचे की साइड में self का switch दिया गया है अगर इसको side profile की तरफ से देखें तो इसकी जो design है वो काफी ज़्यादा unique दी गई है और इस scooter की जो theme है वो black color की दी गई है और इस scooter में आपको तीन color का combination देखने को मिल जाता है red का black का और dark gray color का और यहां पर आपको जो है moto sports का logo दे aggressive बना गई है और इसके side में आपको जो है डियो का graphics मिल जाता है जो की white color और black color के combination में दिया गया है बड़ा सा हो यहां पर आपको जो है इसके exhaust की जो design है वो भी काफी unique दी गई है और इसके उपर आपको fiber की plate मिलती है metal की plate नहीं दी गई है जो की black matte finish में है और यहां पर के लिए adjustable footrest मिल जाता है अब बात करें इसकी seat की तो यहां पर आपको 650 mm की length की seat मिल जाती है इसकी जो cushioning है वो भी काफी soft दी गई है और काफी premium quality की seat मिल जाती है और यहां पर आपको split type के जो है grab handle मिल जाते है और 5.3 liter की external fuel filling मिल जाती है और इसके पीछे की side में आपको जो ह tail amp जो दी गई है वो bulb में दी गई है और इसकी जो indicator है वो भी आपको sharp type के मिल जाते हैं bulb वाले और नीचे की side में Honda का sticker और reflector देखने को मिल जाता है इसके दूसी side में चलें तो यहां भी आपको DO का बड़ा सा graphics मिल जाता है और नीचे की side में HTVS6 का logo मिल जाता है और यहां पर adjustable footrest और ladies pillion के लिए भी adjustable footrest दिया गया है separate जैसक यहां से आप देख सकते हैं और इसके पीछे वाले tire के size की बात करें तो यहां पर आपको 90 y 100 section का tire size दिया गया और 10 inch के steel wheel rim दिये गए हैं और यहां पर आपको 130 mm की drum brake दी गई है और इसके पीछे की side में 3 step adjustable spring loaded hydraulic type के suspension मिल ज engine इसकी maximum power 7.76 PS की 8000 rpm इसका maximum torque 9 nm का 4750 rpm इसके additional features हैं ACG starter, ESP technology, front pocket, position lamp, side stand engine, cut off switch जो की optional है और इसका curve weight 105 kg इसकी ground clearance है 160 mm इसका curve weight 105 kg और यहां से आप इसके lag space area को देख सकते हो जो की काफी बड़ा दिया गया है और यहां पर आपको थोड़ा सा space मिल जाता है सामान रखने के लिए और यहां पर आपको एक carry hook मिल जाता हो यहां से आप इसके key point को देख सकते हैं यही से आप इसके external fuel filling और इसकी seat के boot space को open कर सकते हैं और यहां से अगर आप इसको select करोग तो इसकी seat है वो open हो जाती है तो आप दोस्तों मैं आपको जो है इसके boot space को दिखा देता हूं तो यह है इसका boot space जो की काफी ठीक ठाक दिया गया है इसके अंदर आपको LED light और mobile charging की कोई भी सुदा नहीं मिलेगी जैसा की Honda में नहीं मिलती हो यहां से आप इसके seat को देख सक में और highway में claim करती है 59 का जैसा कि यह 110cc का scooter है तो इसमें आपको 50-55 kmpl का आसानी से mileage मिल जाएगा अगर आप इसको economy zone में चलाते हैं तो अब बात करें इसके price की तो Honda Dio standard variant की on-road कीमत है 82,688 रुपे यह on-road कीमत मैंने आपको बताई है दुगार Honda Bangor Kolkata Soroom की Soroom की सारी जानका बाक्स में मिल जाएगी अगर आप Kolkata या असपास से हैं तो नीचे दियो हुए नंबर पर कॉल कर सकते हैं अधर स्टिट बाले बिल्कुल भी टेंसन ना लें आप अपनी city का नाम comment box में comment कर देना मैं आपको आपकी city का on-road price reply करके बता दूँगा अगर यह वीडियो आपक